हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं previous year paper A I triple E two thousand eleven का। इस प्रीवियस ईयर सॉल्व करने के पीछे मेन मकसद ये है कि जो भी JEE Main की तैयारी कर रहे हैं वो जब प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे एक एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम लोग बहुत ही डिटेल में। हर एक क्वेश्चन के पीछे क्या कॉन्सेप्ट है वो सब कुछ डिस्कस किया जाता है, उसके बाद उसका सॉल्यूशन दिया जाता है। इससे तुम्हारा बस एक फ़ायदा होगा कि जब तुम JEE Main में जाओगे तो तुम्हें कोई भी क्वेश्चन नया नहीं लगने वाला है, क्योंकि तुमने कॉन्सेप्चुअली अलग-अलग तरीके से हर क्वेश्चन को सॉल्व कर रखा होगा। ठीक है, तो JEE Main क्या करता है, बेसिकली प्रीवियस ईयर पेपर्स देखोगे और उसको सबको सॉल्व करोगे तो तुम्हें पता चलेगा JEE Main एग्जाम में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो out of the box thinking type आ रहा है। ठीक है, वो हमेशा प्रीवियस ईयर पेपर्स से ही डिराइव्ड होता है या फिर इंस्पायर्ड होता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी इस चैनल पे नए हैं उनको मैं बता दूं कि इस चैनल पे JEE की तैयारी होती है for class eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth and dropper बच्चे। जैसे ही तुम होम पेज पे आओगे तुम्हें दिखेगा अपलोड सेक्शन और उसके नीचे जाओगे तुम्हें दिखेगा JEE advance और IIT JEE revision या फिर प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन। यहाँ पे हर एक ईयर का तुम्हें सॉल्यूशन मिलेगा, एक एक क्वेश्चन बहुत ही डिस्कस किए गए होंगे बहुत ही डिटेल में। ठीक है, और ये जो सबसे पहला वाला प्लेलिस्ट है इसमें तुम्हें दिखेगा कि जो भी क्वेश्चन है हर वीडियो में हमने एक क्वेश्चन को सॉल्व करा है एंड वो क्वेश्चन मल्टीपल चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट कैरी कर रहा होगा। पहले हमने उस कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया है, उसके बाद उस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को डिस्कस किया है। तो इससे भी तुम्हारा बहुत ही फायदा होने वाला है। और नीचे जाओगे जो JEE Main की तैयारी कर रहे हैं और JEE Main सिंस आने वाला है तो revision स्टार्ट कर चुके हो, तो ये वाला प्लेलिस्ट या फिर ये वाला सेक्शन तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे पहला प्लेलिस्ट जो है इसमें हमने हर एक वीडियो में JEE Main लेवल के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, उसके कॉन्सेप्ट डिस्कस किए हैं, बेसिकली पढ़ाया है कॉन्सेप्ट को, उसके बाद उस क्वेश्चन को सॉल्व किया है ताकि क्वेश्चन के थ्रू तुम्हें कॉन्सेप्ट पता चल पाए। उसके बाद तुम देखोगे यहाँ प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किए गए हैं पूरा कॉन्सेप्चुअली हर एक ईयर का, हर एक शिफ्ट का। उसके नीचे जाओगे तो फाउंडेशन बिल्डर कोर्स तुम्हें दिखेगा। जो भी क्लास एट्थ, नाइन्थ या टेंथ के बच्चे हैं वो फाउंडेशन की तैयारी कर रहे हैं अगर, या फिर उनका एम ऐसा है कि मैं iit में जाने वाला हूँ, तो ये इस सेक्शन में आके सारे वीडियोस को देख सकते हैं। अगर तुम्हें पता करना है कि यहाँ पे मैं क्या-क्या डालूंगा तो ये सबसे पहला वीडियो जाके देख लो, तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा कि मैं इस कोर्स में क्या-क्या इंक्लूड करने वाला हूँ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Question number 81, question number 81 में एक स्टेटमेंट गिवन है, स्टेटमेंट 1, फिर से एक स्टेटमेंट गिवन है। इस टाइप के क्वेश्चन JEE Main में आते रहते हैं। उसके बाद पूछ लेंगे स्टेटमेंट 1 इज ट्रू, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, या फिर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना।
बोला गया है determinant of skew symmetric matrix of order three is zero. अब सबसे पहले तुम्हें नॉलेज होना चाहिए स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है। सिमेट्रिक मैट्रिक्स उसको बोलते हैं जिसमें ए का transpose low, suppose A is a matrix, तो उसका अगर ट्रांसपोज लिया जाए तो एग्जैक्टली ए के बराबर ही आ जाए। लेकिन स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में ए का ट्रांसपोज लो तो वो माइनस ए के बराबर आ जाएगा, ठीक है, ओके। अब मुझे ये भी नॉलेज है पहले से कि determinant of A transpose is same as determinant of A, okay. तो अब ध्यान से देखो, अगर स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और इसका डिटर्मिनेंट निकालने जाऊंगा तो this is determinant of minus A, and since order three है तो हमें डिटर्मिनेंट का रूल पता है कि ये जो माइनस साइन है माइनस वन पे पावर थ्री आएगा, देन डिटर्मिनेंट ऑफ ए के बराबर होगा। This is minus of A determinant, और ये भी ए डिटर्मिनेंट के बराबर है। क्यों? क्योंकि ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट मॉड ए के बराबर ही होता है। सो यहाँ से I can say कि two times determinant of A is equal to zero, और we can say determinant of A is equal to zero. Hence आज के बाद तुम याद भी रख सकते हो कि अगर मेरे पास स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है एंड उसके जो ऑर्डर है अगर ऑड है, जैसे यहाँ पे थ्री था, थ्री के जगह फाइव ऑर्डर होता, सेवन ऑर्डर होता, बेसिकली कोई भी ऑड नंबर होता, तो उसका जो डिटर्मिनेंट होगा वो हमेशा जीरो होगा। तो this statement is true. Statement two पढ़ते हैं। For any matrix A, determinant of A transpose is equal to determinant of A and determinant of minus A is equal to minus of determinant A. देखो ये वाला स्टेटमेंट तो उन्होंने हंड्रेड परसेंट सही बोला है, ठीक है। ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट ए के बराबर होता है और हमने उस चीज़ का यूज भी किया। अब बच्चे यहीं पे फंसते हैं। यहाँ पे जैसे ही तुम नेक्स्ट स्टेटमेंट पढ़ोगे, एंड बोला गया, एंड मैथ्स में एंड का मीनिंग ये होता है ये भी ट्रू ये भी ट्रू, दोनों के दोनों ट्रू होंगे तभी ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट ट्रू होगा। एक भी फॉल्स हो गया तो ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं होगा। सेकेंड वाला चीज जो है ना, ये उसने गलत बोल दिया यार। क्यों गलत बोल दिया? Determinant of minus A is not equal to minus of determinant A, ये हमेशा ट्रू नहीं होगा। या ये हमारे यहाँ पे ट्रू हुआ, वो ट्रू इसीलिए हुआ क्योंकि ऑर्डर कितना था, थ्री था, तो माइनस वन पे जो पावर गया वो कितना गया, ऑड गया। अगर वो ऑर्डर इवन होता तो माइनस वन पे पावर इवन नंबर जाता, वो वन बन जाता, हेंस उस टाइम पे ये वैलिड नहीं होता, और जब ये वैलिड नहीं होता इसलिए ये फॉल्स हो गया। पहला वाला इज ट्रू, दूसरा वाला इज फॉल्स, बीच में है एंड, हेंस ये ओवरऑल फॉल्स है। तो statement one is true, statement two is false. Option number four हमारा राइट है, ठीक है। आई होप हर एक बच्चे का एक एक पॉइंट क्लियर हो गया होगा और यहाँ से तुम्हें कुछ सीखने को मिला होगा कि skew symmetric matrix, symmetric matrix या फिर डिटर्मिनेंट वगैरह क्या होता है। इस टाइप का क्वेश्चन अब फ्यूचर में कभी भी आ जाए तो तुम बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे।
अगला सवाल हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री पे, बेसिकली ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन गिवन है एंड पूछा गया क्या क्या पॉसिबल वैल्यू ऑफ थीटा है इन जीरो टू पाई। अब देखो इसको दो तीन तरीके से बच्चे करते हैं। एक तो ये होता है कि ऑप्शन को ही पुट कर दिया, लेकिन जब तुम ऑप्शन को पुट करोगे यहाँ तुम्हें दिखेगा बहुत सारे ऑप्शन है यार, कितने ऑप्शंस पुट करने जाओगे, कितनी बार वैल्यू कैलकुलेट करोगे। इससे तो अच्छा है कि तुम इसका सॉल्यूशन ही निकाल लो, टाइम वेस्ट हो जाएगा नहीं तो। और सॉल्यूशन निकालना कोई डिफिकल्ट भी नहीं है। तुम इक्वेशन को ध्यान से देखो, equation is sine theta plus sine four theta plus sine seven theta is equal to zero है। अब इस टाइप का स्टैंडर्ड फॉर्म है, इस टाइप के इक्वेशन को सॉल्व करने बताया जाता है। तुम क्या करो, sine C plus sine D लगा दो, एक छोटे एक बड़े से। थीटा एंड सेवन थीटा में sine C plus sine D लगाओगे तो sine C plus sine D का फॉर्मूला सबको याद होना चाहिए, two sine C plus D by two cos C minus D by two plus sine four theta is equal to zero. अब दोनों में तुम्हें साइन फोर थीटा कॉमन दिख रहा होगा, ब्रैकेट के अंदर जाएगा two into cos three theta plus one is equal to zero. ये तो बहुत ही सिंपल सा इक्वेशन आ गया। हेंस वी कैन से कि साइन फोर थीटो थीटा जीरो रहा होगा या फिर two times cos of three theta plus one zero रहा होगा। So from here I can say that sine four theta zero है तो four theta should be equal to n pi, जहाँ पे एन बिलोंग्स टू इंटीजर। ये हमारा जनरल सॉल्यूशन हुआ। So theta should be equal to n pi by four. अब एन की वैल्यू जब जीरो रखोगे तो ये जीरो आएगा, क्योंकि जीरो से पाई में देखना है तो मैं वही देख रहा हूँ, एन जीरो पे ओपन है इसलिए जीरो इंक्लूड नहीं करेंगे। एन की वैल्यू वन डालोगे तो पाई बाय फोर आएगा, एन की वैल्यू टू डालोगे तो two pi by four that is pi by two आएगा, एन की वैल्यू थ्री डालोगे तो थ्री पाई बाय फोर आएगा, एन की वैल्यू फोर डालोगे नहीं तो पहली बात तो ये तीनों देख लो किसमें है, pi by four, pi by two, three pi by four, pi by four, pi by two, three pi by four, pi by four, pi by two, three pi by four, pi by four, pi by two, three pi by four. अच्छा, मतलब सब में ये है, इसका मतलब इसको सॉल्व करने से कोई फ़ायदा हुआ ही नहीं, ये चारों ऑप्शन में मिल गया मुझे। Ultimately they want us to solve this equation. कर लेते हैं इस इक्वेशन को भी सॉल्व, हमें क्या है, हमें तो सब कुछ आता है। So cos three theta is equal to minus one by two. अब बताओ भाई, cos theta is equal to cos alpha का सॉल्यूशन क्या होता है? तुम बोलोगे टू एन पाई प्लस और माइनस अल्फा, तो टू पाई बाई थ्री पे कॉस थीटा माइनस हाफ होता है। So theta is equal to two n pi by three plus और minus two pi by nine. N की वैल्यू प्लस वाला पहले ले लेते हैं, प्लस वाला two n pi by three plus minus two pi by nine, two n pi by three, two n pi by three plus two pi by nine, ठीक है। So from here I can say, देखो भैया एन की वैल्यू जीरो डालोगे तो ये टू पाई बाय नाइन आएगा, विच इज़ पहला ऑप्शन कटा, टू पाई बाय नाइन इधर है, टू पाई बाय नाइन इधर है, टू पाई बाय नाइन इधर है। एन की वैल्यू वन डालोगे तो ये two pi by three plus two pi by nine आएगा। So from here I can say nine, three into three six pi plus two pi, that is eight pi by nine. Eight pi by nine इधर है, इधर भी है, ओके। एन की वैल्यू टू पाई बाई थ्री कभी हो सकती है क्या? एन की वैल्यू माइनस वन डालो तो माइनस वन डालोगे तो this is equal to minus of two pi by three plus two pi by nine. तो I think this will be negative, क्योंकि नाइन आ गया, three into three minus six pi, तो ये नेगेटिव लेना ही नहीं है हमें, प्लस वाला ही लेंगे। सो एन की वैल्यू जब थ्री डाला तो ये आ गया two pi plus two pi by nine. So this is basically four pi by nine आ रहा है क्या? Four pi by nine I guess आ जाएगा। फोर पाई बाय नाइन के लिए ये भी टू पाई बाय नाइन चाहिए, that is two pi by nine plus two pi by nine, तब ये फोर पाई बाय नाइन बनेगा। तो दिस इज इक्वल टू अगर टू पाई बाय नाइन कर दे तो टू पाई टू पाई कट जाएगा, थ्री इंटू थ्री, एन की वैल्यू वन बाई थ्री, ये तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन टू पाई बाई थ्री भी पॉसिबल नहीं है। तो I guess यहाँ पे इन्होंने कुछ तो मिस्टेक किया है, कुछ तो मिस्टेक किया है। अगर फोर पाई बाई नाइन में इधर डाल दूँ तो क्या आ रहा है, फोर पाई बाई नाइन इधर डालूँ तो cos three theta, three into four pi by nine, three into three, तो this is cos four pi by three. So cos four pi by three is basically cos of pi plus pi by three. So cos of pi plus theta is minus cos theta, तो माइनस कॉस पाई बाई थ्री, ये माइनस हाफ एग्जैक्टली आ रहा है फोर पाई बाई नाइन पे, हेंस ऑप्शन नंबर फोर हमारा ट्रू हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। एरिया अंडर द कर्व का क्वेश्चन है, सबको ये टॉपिक आता है बेसिकली मेरे हिसाब से। Area bounded by the curve, बहुत ही सिंपल कर्व दिया हुआ है, x square is equal to four y and y square is equal to four x. ये दो दो पैराबोला है, एक पैराबोला कुछ ऐसा, एक पैराबोला कुछ ऐसा, ठीक है। ये साइड वाला बनाओ ना बनाओ उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिटवीन दी कर्व बोला है, तो यही एरिया हमें चाहिए। अब इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तो एक जीरो कॉमा जीरो आ गया, दूसरा क्या आएगा देख लो, यहाँ डायरेक्टली दिख रहा है four comma four, this will be four, this will be four, दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है फोर कॉमा फोर, ठीक है। तो ये एरिया अल्टीमेटली चाहिए तो निकाल देंगे इंटीग्रेशन जीरो से four, y up, y up is ये है y square is equal to four x, ये है x square is equal to four y. तो y अप, y अप का मतलब रूट अंडर फोर एक्स, ठीक है, minus y down, y down ये वाला है, y down is x square by four into d x, ठीक है। तो this is the area, root under four x को टू रूट एक्स लिख सकते हैं। टू रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, तो x to the power one by two plus one is three by two divide by one by two three by two, ठीक है। ये इतना आ गया, माइनस यहाँ आ गया x cube by three into four that is twelve. X to the power n का integration is x to the power n plus one upon n plus one, zero से फोर। सो देख लो भाई अब क्या आ रहा है, this is four by three, zero डालने पे तो जीरो ही आ जाएगा, फोर पे power three by two minus four पे power three divide by twelve, ये आंसर आना चाहिए। Okay, so four by three common है दोनों में, इधर आ गया फोर पे पावर थ्री बाई टू। अब थ्री बाई टू को लिख सकते हैं फोर पे power one by two that is two, two की पावर थ्री दैट इज एट, ठीक है। तो this is four by three into eight minus sixty four upon twelve, ठीक है। तो ये four into three, four into sixteen, okay, thirty two by three minus sixteen by three that is sixteen by three. Sixteen by three answer कौन सा है, ऑप्शन नंबर टू। तो ये क्वेश्चन यार सिर्फ कैलकुलेशन बेस्ड था, ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना था, कॉन्सेप्चुअली बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन को स्टार मार्क कर सकते हैं, इस टाइप का बेसिक क्वेश्चन आता रहता है, ठीक है, एंड ये अच्छा क्वेश्चन भी है, देखना ध्यान से। बोला गया है there is a function f be a function defined by f x is equal to tan x by x when x is not equal to zero and one when x is equal to zero, ठीक है। स्टेटमेंट वन इस पे गिवन है कि x is equal to zero is a point of minima and f dash of zero is equal to zero, ठीक है। तो देख लेंगे, पहली बात टेन एक्स एंड एक्स का जब ग्राफ बनाओगे तो तुम्हें कैसा दिखेगा, y is equal to x, ये चीज़ याद रखने वाली है, ठीक है। y is equal to x line ये होगा, y is equal to tan x ये होगा, ठीक है। तो जब x tending towards zero plus पे जाओगे, x tending towards zero plus पे, जीरो से थोड़ा आगे, तो tan x is greater than x होगा, hence we can say tan x upon x is greater than one होगा। लेकिन जब x लेस देन जीरो जाओगे तब भी tan x is less than x होगा, ठीक है। सो उस टाइम पे tan x upon x will be less than one, ठीक है। ओके, तो जब x is equal to zero का हम लोग खेल देख रहे हैं तो जीरो से हल्का सा आगे जा रहे हो तो tan x by x one से बड़ा है, हल्का सा पीछे जा रहे हो तो नहीं, ये मैंने मिस्टेक किया ना, x is negative है ना, x is tending towards negative, तो यह साइन चेंज हो जाएगा। Here also it is greater than one, tan x by x greater than one होगा, ठीक है। तो जीरो माइनस पे भी जा रहे हो, अच्छा तुम्हें समझ में आया ना इनइक्वालिटी साइन चेंज क्यों किया मैंने, क्योंकि नेगेटिव नंबर है ना, x से डिवाइड किया मैंने दोनों side, and x is a negative number, जब नेगेटिव नंबर से इनइक्वालिटी में डिवाइड करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाता है। So this is greater than one, इधर भी ग्रेटर देन वन, तो सबसे मिनिमम वैल्यू कहाँ आ गया ये, that is at x is equal to zero point of minima है, and since if point of minima है एफ डैश जीरो जीरो है, ठीक है। ओके, सो बोला गया statement one is true, statement two is true, statement one is true, statement two is true, ठीक है, and statement two is not the correct explanation, right है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे, क्वेश्चन नंबर 85। अब देखो ये मैथमेटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है। मैथमेटिकल रीजनिंग, मैथमेटिकल रीजनिंग में यार मैं हमेशा बताता हूँ कि तुम्हें क्या करना होता है ना, तुम्हें वेन डायग्राम से जाओ। मैक्सिमम लोग ट्रूथ टेबल से बताते हैं, true false true false true false वाला चीज़। मैं ट्रू फॉल्स से नहीं करता हूँ, वेन डायग्राम से मुझे बहुत ही आसानी से हो जाता है क्वेश्चन। देखना, अगर तुम्हें नहीं आता है तो सीख भी जाओगे। इसको इंटरसेक्शन के तरह ट्रीट करो, इसको यूनियन की तरह। पूछा है which of the following is tautology. Tautology का मतलब क्या है? हमेशा ट्रू। हमेशा ट्रू का मतलब क्या है? अगर तुम वेन डायग्राम बनाने जाओ पूरा फील हो जाए, this means वो टॉटोलॉजी हो जाएगा। ओके, तो ए यूनियन बी, पहली बात तो ए है बी है, ए यूनियन बी मतलब ये पूरा, ठीक है। अब इसका इंटरसेक्शन ए के साथ, तो ये वाला पार्ट, ये टॉटोलॉजी नहीं है। अब इसमें देख लो सेकंड वाले के लिए, ए इंटरसेक्शन बी, ये वाला पार्ट, उसका यूनियन ए के साथ, ये पूरा, ये भी टॉटोलॉजी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा ये है इम्प्लाइज वाला, तो ए इम्प्लाइज बी, अब तुम्हें ये पता होना चाहिए ए इम्प्लाइज बी का मतलब क्या होता है, ठीक है। ए और बी है तो ए इम्प्लाइज बी का मतलब ए है तो बी भी है, ए नहीं है तो सब ट्रू, ये वेन डायग्राम होता है, ठीक है। तो ए इम्प्लाइज बी को अगर मैं यूनियन एंड इंटरसेक्शन के फॉर्म में लिखूंगा तो हम लोग बोल सकते हैं not be का यूनियन ए के साथ, not be का यूनियन ए के साथ। देखो not be मतलब इसके बाहर का सॉरी क्या बोल दिया मैंने, नॉट ए का यूनियन बी के साथ, नॉट ए का यूनियन बी के साथ, ए के बाहर दैट इज नॉट ए का यूनियन बी के साथ, ये तो ये this is this not A का यूनियन बी के साथ। सो फ्रॉम हियर हम लोग अब देख सकते हैं कि ए ये बी ए है, ए इम्प्लाइज बी, उसका इंटरसेक्शन ए के साथ, उसका इंटरसेक्शन ए के साथ लोग सिर्फ ये वाला पार्ट आएगा, सिर्फ ये वाला पार्ट। दिस मीन्स ये पूरा का पूरा statement is A intersection B. A intersection B implies B अब निकालना है, तो हमें पता है कि A implies B is not A union B, तो this is not of A intersection B union B. So अब इसमें तो हमारा क्या लगेगा, इसमें तो हमें लगेगा डी मॉर्गन्स लॉ। तो हमने बोला not A union not B union B, not B union B, इसी दोनों ने मिलकर पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बना दिया। देखो नॉट बी का यूनियन बी के साथ एंड उसका यूनियन लेना है फिर से नॉट ए के साथ, तो ये पूरा पूरा फिल हो गया, जिसमें दिस इज द टोटोलॉजी। ठीक है, तो वेन डायग्राम से बहुत ईजी पड़ जाता है अगर तुम्हें वेन डायग्राम पता है तो। तो वेन डायग्राम तुम्हें याद रखना है। एंड अगर तुम्हें ये चैप्टर पढ़ना है, तुमने नहीं पढ़ा है कभी, तो जाके मेरे होम पेज में जाना एंड होम पेज पे जैसे ही तुम जाओगे और नीचे जाओगे, यहाँ पे होम पेज पे जाना और नीचे जाते जाना, नीचे जाना, नीचे जाना, नीचे जाना, एंड तुम्हें यहाँ पे दिख जाएगा एक्सक्लूसिवली फॉर JEE Mains. तो जो एक्सक्लूसिवली फॉर JEE Mains है ना, उसमें वो चैप्टर्स इंक्लूडेड है। मैथमेटिकल रीजनिंग पूरा डिटेल में बताया गया वेन डायग्राम में, जितने भी Previous Year Questions आज तक आए हुए हैं सारे के सारे सॉल्व किए गए हैं। स्टैटिस्टिक्स तुम्हें दिख जाएगा, सेट थ्योरी एंड रिलेशन दिख जाएगा। ये प्लेलिस्ट तुम देखोगे जब तो तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि okay mathematical reasoning all PYQ, ठीक है, जितने भी PYQ है सबने हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव कर जाते हैं। हाँ, अब देखो A B C be pair wise independent, जैसे ही बोल दिया pair wise independent, this means P of A intersection B कितना है, P A into P B. P of B intersection C कितना है, P B into P C. P of C intersection A कितना है, P C into P of A. ठीक है, पी ऑफ सी पॉजिटिव है मतलब ठीक है, पी ऑफ सी एग्जिस्ट करता है। P of A intersection B intersection C zero है। अब इस बात को समझने की बात है, A intersection B intersection C का प्रोबेबिलिटी जीरो है, मतलब तीनों में कोई इंटरसेक्शन पार्ट है ही नहीं। तो इसका जो वेन डायग्राम बनाया जाता है तो तुम कैसा बनाओगे, कोई ऐसा होगा ए, फिर कोई ऐसा होगा बी, ठीक है, लेट से ऐसा होगा बी एंड कुछ ऐसा होगा सी। ये बाहर चला गया थोड़ा सा, दिस ए आ गया, बी आ गया, सी आ गया, तीनों का ओवरऑल इंटरसेक्शन जीरो है। देन पूछा गया P of A complement intersection B complement by C. तो जब भी ये होता है ना P of A by B, मैं बोलता है पहले तो लिख लो तुम P of A complement intersection B complement by C. तो तुम्हें क्या करना है, जब भी ऐसा हो ना नीचे वाला पहले लिख लो पी ऑफ सी, ठीक है, एंड ऑफ सी पे फोकस करो, सिर्फ सी हो चुका है। What is the probability that this will happen given that C हो चुका है। दिस मीन सैंपल स्पेस अब तुम्हारा क्या हो गया है, ओवरऑल ना होके सी बन चुका है। तो सी हो चुका है, अब सोचो ये सी वाला पार्ट हो चुका है, अब क्या प्रोबेबिलिटी है A complement intersection C B complement होगा। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए के बाहर वाला, ए के बाहर वाला सी में ये, ठीक है, एंड बी कॉम्प्लीमेंट ये दोनों का इंटरसेक्शन मतलब सिर्फ ये वाला रीजन होगा। इस वाले रीजन को लिखना बहुत आसान है। This region is P of C minus P of A intersection B, sorry A intersection B क्यों लिख रहा हूँ, A intersection C minus P of B intersection C, ये ए इंटरसेक्शन बी, ये वाला ए इंटरसेक्शन सी माइनस किया, बी इंटरसेक्शन सी माइनस किया। ओके, सो अब इंडिपेंडेंट का यूज होगा, P of C minus P of A into P of C minus P of B into P of C. अब तुम्हें बहुत कुछ पता चलेगा why they have given that P of C is greater than zero. Since P of C positive है तो पी ऑफ सी को कट किया जा सकता है ऊपर या नीचे, and this will be equal to one minus P A minus P B. अब देख लो कौन सा आंसर सही है, one minus P A minus P B minus P A minus P B. तो P A complement P B complement नहीं होगा, P A complement yes this is P A complement minus P, नहीं P of A complement minus P B, option number four is right. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क कर सकते हो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे फ्यूचर में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87, क्वेश्चन नंबर 87 में बोल दिया A is not equal to A one is not equal to zero, F X है, जी एक्स है, पी एक्स गिवन है, P X is equal to this, P X is equal to zero only for X is equal to minus one. इससे क्या पता चला कि पी एक्स का D is equal to zero है। ओके, तो यार पहले पी एक्स निकाल लो, P X will be A minus A one times X square plus B minus B one times X plus C minus C one time question. अब इसको अगर मैं कुछ मान लूँ ए, इसको एक कैपिटल बी मान लूँ, इसको एक कैपिटल सी मान लूँ, तो मेरे लिए लाइफ आसान होगा थोड़ा सा। P X is equal to A X square plus B X plus C.
अब बोला है x is equal to minus one पे जीरो है, तो p of minus one is equal to zero, so a minus b plus c is equal to zero. A B C में एक रिलेशन आ गया, ठीक है। देन पूछा है p of minus two is equal to two, p of minus two two भी है। एंड सिंस ऐसे सोचो तुम, सिंस ए माइनस ए वन, ठीक है, p of x is equal to zero, तो a minus a one, a minus a one positive रहे या नेगेटिव रहे, ये जो पैराबोला होगा ये इसका वर्टेक्स या तो ये होगा या तो ये होगा, इसका x coordinate will be fix and y coordinate will be fix. क्यों? क्योंकि बोला है only x is equal to minus one पे पी एक्स जीरो हो रहा है, this means x is equal to minus one पे टच करके ऊपर चला गया होगा या x is equal to minus one पे टच करके नीचे चला गया होगा। This means x is equal to minus one, y is equal to zero will be the coordinate, है ना। तो यहाँ से minus b by two a, minus b by two a, that is minus b by two a is equal to minus one, so b is equal to two a, एक और रिलेशन आ गया। एंड थर्ड रिलेशन कहाँ से आएगा, p of minus two two है, so p of minus two is equal to हाँ four a minus two b plus c is equal to two है। Okay, so four a minus two b plus c, और सी के जगह देखो I can write c is equal to b minus a, तो plus b minus a is equal to two. So from here I can say three a minus b is equal to two, and b के जगह टू ए लिख सकते हैं, तो three a minus two a is equal to two, so a is equal to two. A two आ गया तो b is equal to four, b four आ गया, ए टू आ गया तो c is equal to four minus two that is two, ठीक है। तो ए बी सी सब आ गया, हेंस पी एक्स आ गया two x square plus four x plus two. And अब उसने पूछा है कि what is the value of p of two, p of two निकाल लो अब। P of two will be चार नौ आठ, आठ दो ट्वेंटी। आई गेस कुछ मिस्टेक किया मैंने कैलकुलेशन में, सो मतलब मेथड तुम्हें समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। तो it is time taking. A B C मैंने सही लिखा है, x is equal to minus one पे जीरो हो रहा है वो भी मैंने सही लिखा। Minus b by two a, minus of b by two a, ठीक है, उसको मैंने माइनस वन के बराबर लिखा, हाँ सही है, तो माइनस माइनस कट गया, b is equal to two a आ गया, ओके। अच्छा, तो this calculation might be wrong, ठीक है, this calculation might be wrong, तो एक बार रीचेक कर लेना एंड कोई आंसर आ जाएगा। ए बी सी की वैल्यू आ गई तो पी ऑफ टू तो आ ही जाएगा। नेक्स्ट, Next question is the length of the perpendicular drawn from the point this to the line this. बहुत सिंपल, एक लाइन है कोई, एक पॉइंट है कोई, three comma minus one comma eleven. अब यहाँ से लेंथ ऑफ द परपेंडिकुलर पूछा है, suppose P Q, P Q is perpendicular. अब ये लाइन है तो I can write Q point as general point क्या लिख सकते हैं, इसको अगर लैम्डा ले लूँ तो two lambda three lambda plus two four lambda plus three, Q can be this. अच्छा, इसका डायरेक्शन वेक्टर भी मुझे पता है, direction vector is two i cap three j cap four k cap. इसका डायरेक्शन वेक्टर मुझे पता है, तो I can say P Q vector dot two i cap plus three j cap plus four k cap should be zero. तब ये परपेंडिकुलर होगा तो यहाँ से क्यू पॉइंट आ जाएगा। देखना P Q vector that is two lambda minus three i cap plus three lambda plus two minus minus plus one j cap plus four lambda plus three minus eleven k cap. इसका डॉट तुम्हें लेना है two i cap plus three j cap plus four k cap के साथ। ये डॉट को इक्वेट करना है जीरो से। जैसे ही ये डॉट लोगे तुम्हारे पास आ जाएगा two lambda minus three into two, ठीक है, two times two lambda minus three. Dot product I guess सबको लेने आता है, three into three lambda plus three plus four into four lambda minus eight is equal to zero. So ये इक्वेशन से you can get lambda. Lambda की जो भी वैल्यू आएगी, लैम्डा की जो भी वैल्यू आएगी you can put it here. Q point आ गया। Since you know P point, you know Q point, you can apply distance formula. This is root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का whole square, and perpendicular distance आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है। बोला गया consider the following relation R on the set of real square matrix. ठीक है, R is equal to this this this. एक रिलेशन डिफाइन किया गया A is equal to P inverse B P, ठीक है, फॉर सम वेरिएबल। बोला इक्विवेलेंस है कि नहीं। इक्विवेलेंस तब होगा जब सिमेट्रिक होगा, ट्रांजिटिव होगा एंड रिफ्लेक्सिव होगा। रिफ्लेक्सिव का मतलब आर ए ए, मतलब A A, A is equal to P inverse A P है क्या, ठीक है। तो अगर मैं पी से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दूं तो P A is equal to P into P inverse I A P, ठीक है। तो P A is equal to A P. So अब मैं पी इनवर्स आगे लगा दूं तो P into A into P inverse is equal to A into ये, तो फिर से वही आ गया क्या, हाँ। तो हेंस वी कैन से ये रिफ्लेक्सिव है। इसी तरीके से तुम्हें चेक करना है ए और B. P A is equal to P inverse B P है, तो फिर से तुम्हें क्या करना है, आगे एक पी मल्टीप्लाई करोगे तो आगे ये खत्म होगा, फिर पीछे एक पी इनवर्स मल्टीप्लाई करोगे तो ये ख़त्म होगा, ठीक है। तो बी इज इक्वल टू ये आ गया। फिर से ये सिमेट्रिक भी है, हैंस सिमिलरली ए बी हो बी सी हो तो सी ए होगा ही, तो ये भी हो जाएगा। तुम ऐसे ही करोगे, खाली पी इंटू पी इनवर्स हम लोग लगा रहे हैं, P into P inverse is equal to I, तो सिमेट्रिक ट्रांजिटिव सब हो जाएगा। Hence this is an equivalence relation. ये तो तुम्हारे एन सी ई आर टी में भी है, एन सी ई आर टी, ठीक है। चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का सबसे पहला चैप्टर ही सेट्स एंड रिलेशन, उसी में ये क्वेश्चन डाला हुआ है, ठीक है। अब बोला for any two invertible matrix M N का inverse is N inverse into M inverse, सही है, ठीक है। इन्वर्टेबल मैट्रिक्स तो दोनों ट्रू है बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू। इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन, यार ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। देखो f x is a differentiable function at x is equal to a, limit x and tending towards a, zero by zero form है, हेंस एल एच रूल लगेगा, तो limit x tending towards a है, एक्स स्क्वायर का differentiation two x, f a constant है, माइनस ए स्क्वायर को ए स्क्वायर रहने देंगे, एफ डैश एक्स अपॉन नीचे वन आ गया, ए डाल दो, two a into f a minus a square into f dash a, ये answer two a into f a minus a square into f dash a, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड। ये बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत ही इजी क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमने AIEEE 2011 जो कि अब JEE Main के नाम से जाना जाता है, वो हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब हम लोग इसके बाद AIEEE 2012 करेंगे, 2013 करेंगे, 2014 करेंगे, उसके बाद का किया हुआ है ऑलरेडी 2015, 16, 17 सब मिल जाएगा तुम्हें। एंड ये खत्म करने के बाद हम लोग बैक वाले भी करेंगे, 2010 भी करेंगे, 2009 भी करेंगे, जितने भी PYQ हैं, जितने भी JEE Mains के PYQ हैं सारे कर लेंगे, ठीक है, ओवरऑल पूरा कर लेंगे। तो अगर तुम इस सीरीज को फॉलो कर रहे हो, एक एक क्वेश्चन को ढंग से सोच रहे हो, ढंग से सॉल्व करने आ रहा है तुम्हें, तो तुम JEE Mains में मचाने वाले हो, बस इतना सोच लो, मचा दोगे, फोड़ दोगे। ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहो, मचाते रहो।